नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमान नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update सबसोनिक क्रूज मिसाइल की तरफ से है। वर्तमान इस सेगमेंट के अंदर डीआरडीओ की तरफ से अपनी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी क्रूज मिसाइल को डेवलप किया जा रहा है, जिसको बेस करके अलग अलग तरह की सबसोनिक क्रूज मिसाइल को डेवलप करने का प्लान किया गया है। अभी की बात करें तो अभी डीआरडीओ की तरफ से इंडिजिनस टेक्नोलॉजी क्रूज मिसाइल की टेक्नोलॉजी को बेस करके हमारी long range land attack cruise missile को यानी कि एल आर एल एस को डेवलप किया जा चुका है, जिसे लैंड बेस्ड प्लेटफॉर्म से फायर किया जा सकता है। लेकिन अभी डीआरडीओ की तरफ से इसकी फर्दर वेरिएंट को भी बनाने की बात की गई है। डीआरडीओ के मुताबिक अभी वो इसके लैंड बेस्ड वेरिएंट की सक्सेसफुल डेवलपमेंट के बाद इसके एक नेवल वेरिएंट को बनाने वाले हैं, जिसे वॉरशिप से फायर किया जा सकेगा और मोस्टली इनको हमारी फ्यूचर वॉरशिप्स में इंटीग्रेट किया जाने वाला है। इसके लिए पहले से ही डीआरडीओ की तरफ से एक यूनिवर्सल वर्टिकल लॉन्च सिस्टम को डेवलप कर लिया गया, जिसमें ब्रह्मोस और एल आर एल एस एम जैसे मिसाइल को हम लोग इंटीग्रेट कर सकते हैं। डीआरडीओ के मुताबिक इस सी बेस्ड क्रूज मिसाइल को डायरेक्टली हमारी वॉरशिप से ही टेस्ट करने का प्लान अभी किया जा रहा है और आने वाले बारह से अठारह महीनों के अंदर डीआरडीओ की तरफ से एल आर एल एस एम की बोथ नेवल और एयर लॉन्च्ड वेरिएंट को भी टेस्ट करने का हम रखा जा रहा है। जो एयर लॉन्च्ड वेरिएंट होने वाला है उसका रेंज करीब एक हज़ार किलोमीटर तक होने वाला है, जबकि लैंड बेस्ड और सी बेस्ड वेरिएंट की रेंज पंद्रह सौ किलोमीटर तक होने की उम्मीद किया जा रहा है। अगला update nuclear submarine को लेके है। अभी भारत के पास कुल मिलाकर दो nuclear submarine मौजूद है, जो कि दोनों ही nuclear power ballistic missile submarines हैं और इसमें के फिफ्टीन और के फोर जैसे मिसाइल को डिप्लॉय किया गया है। इसके बाद अभी इसी सीरीज के अंदर दो और सबमरीन को भी बनाया जा रहा है, जिसका नाम एस फोर और एस फोर स्टार है, जो कि एग्जिस्टिंग अरिहंत क्लास के सबमरीन से थोड़े बड़े होने वाले हैं। लेकिन इसके बाद भारत की तरफ से अपनी जो तीसरी जनरेशन की यानी कि थर्ड जनरेशन की न्यूक्लियर एस एस बी एन को बनाने का प्लान किया गया, ये मैसिव सबमरीन्स होने वाले हैं। इस सीरीज का नाम S five होने वाला और इसका डिस्प्लेसमेंट करीब तेरह हजार टन तक होने की उम्मीद किया जा रहा है। फिलहाल इस कैटेगरी की सबमरीन को बनाने में ज़्यादा समय और एक बड़े फैसिलिटी की ज़रूरत पड़ने वाली है, जो कि हमारे एग्जिस्टिंग सबमरीन बिल्डिंग फैसिलिटी में बनाना संभव नहीं है, जिस वजह से कोचिन शिपयार्ड की तरफ से अभी खास करके हमारी फ्यूचर nuclear submarine को बनाने के लिए एक बड़ी फैसिलिटी को बनाने का फैसला किया गया था। ये फैसिलिटी करीब छह सौ मीटर लंबी है, जहां पर आगे चल के S five submarine की कंस्ट्रक्शन को Start किया जा सकेगा। इसके अलावा इस फैसिलिटी को कुछ इस तरीके से बनाया गया कि यहां पर एक ही बार में तीन तीन S five class की सबमरीन को बनाया जा सकेगा। यानी कि अगर indian navy की तरफ से तीन S five submarine के लिए ऑर्डर को किया जाता है तो एक ही बार में इनको बनाया जा सकेगा। ये भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर एस एस बी एन होने वाला है, जो कि china की टाइप जीरो नाइन फोर क्लास की nuclear submarine से भी काफ़ी बड़ा होने वाला है। और इसी क्लास की सबमरीन को दो हज़ार पैंतीस तक indian navy में इंडक्ट करने का प्लान किया जा रहा है, जिसमें हम मेनली के फाइव और के सिक्स जैसे कैटेगरी की सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल को इंटीग्रेट करने वाले हैं।
अगला update रुस्तम टू या Tapas UAV की तरफ से है। एक दो दिन पहले ही मैंने आप सभी को बताया था कि अभी डीआरडीओ की तरफ से Tapas UAV को लेकर एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया गया था, जिसमें Tapas UAV को बत्तीस हज़ार फीट की ऊंचाई में लगातार 24 घंटे तक उड़ाने का प्लान किया गया है, जो कि army और एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट से भी बेहतर होने वाला है। अब ऐसा स्टेटमेंट आने के बाद तुरंत ही indian navy की तरफ से इसकी चार यूनिट को ऑर्डर करने का फैसला किया गया था। जैसे पहले से ही navy की तरफ से इसमें डीआरडीओ को सपोर्ट किया जा रहा था, जबकि अट्ठाईस हज़ार फीट के मार्क को टच करने के बाद और लगातार अठारह घंटे तक एंड्योरेंस को देने के बाद भी army और एयरफोर्स की तरफ से इसको अपनी सर्विस में शामिल करने से मना कर दिया गया था और एक तरीके से रुस्तम टू या Tapas UAV प्रोग्राम बंद होने वाला था। पर वहीं पर navy की वजह से डीआरडीओ की तरफ से फर्दर इसको डेवलप करना जारी रखा गया था। और अभी रुस्तम टू को लेकर एक और अच्छी खबर सामने आ रही, जिसमें बताया जा रहा है कि अभी indian एयरफोर्स की तरफ से भी अपने सर्विस में इसको इंडक्ट करने का फैसला किया गया और डीआरडीओ की तरफ से रुस्तम टू को यानी कि Tapas UAV को बत्तीस हज़ार फीट की ऊंचाई में टेस्ट करने से पहले ही इसकी छः यूनिट को indian एयरफोर्स की तरफ से खरीदने का फैसला किया गया। यानी कि अभी कुल मिलाकर Tapas या रुस्तम टू की लगभग दस यूनिट की ऑर्डर डीआरडीओ को कंफर्म हो चुकी है, पर अभी तक army की तरफ से इसे अपनी सर्विस में इंडक्ट किया जाएगा फिर नहीं किया जाएगा, इसको लेकर कोई भी स्टेटमेंट इशू नहीं किया गया है। अगला update nuclear missile को लेके। रिसेंटली SIPRI की तरफ से अपनी ईयर एंड की एक रिपोर्ट को पब्लिश किया गया था, जिसमें ये बात बताया गया था कि अभी भारत के पास करीब 172 न्यूक्लियर वॉरहेड मौजूद है और ये पिछले कई सालों में पहली बार है जब भारत के पास pakistan के मुकाबले ज़्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड मौजूद है। अभी तक कभी भी भारत की तरफ से ज़्यादा मात्रा में न्यूक्लियर वॉरहेड को बनाने की कोशिश नहीं किया गया था, लेकिन पिछले एक या दो सालों में भारत रैपिडली अपने न्यूक्लियर वॉरहेड को इंक्रीज करने की कोशिश कर रहा है। इसको लेकर defence एक्सपर्ट्स का कहना है कि भारत की तरफ से न्यूक्लियर वॉरहेड को डेवलप करने से पहले इनको डिलीवर करने वाले प्लेटफॉर्म को डेवलप करने पर ज़्यादा फोकस किया गया। और अभी जबकि भारत के पास तीनों सर्विस में न्यूक्लियर वेपन्स को डिलीवर करने की कैपेबिलिटी और प्लेटफॉर्म मौजूद है, तो भारत अभी न्यूक्लियर वॉरहेड को बनाने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा अभी भारत की तरफ से nuclear mating को भी करने की बात सामने आई है। ये वो प्रोसेस है जिसमें न्यूक्लियर वॉरहेड को डिलीवरी प्लेटफॉर्म जैसे कि मिसाइल के साथ या बॉम्बर के साथ या सबमरीन में इंटीग्रेट किया जाता है। नॉर्मली पीस टाइम में अभी तक भारत हमेशा ही अपनी न्यूक्लियर वॉरहेड को मिसाइल से अलग रखता है, लेकिन अभी शायद भारत अपनी मिसाइल के साथ वॉरहेड को इंटीग्रेट करके रखने की कोशिश कर रहा है, जिसे nuclear mating कहा जाता है। इस प्रोसेस में वॉरहेड को मिसाइल और बाकी सभी डिलीवरी सिस्टम में इंटीग्रेट कर दिया जाएगा, जिससे बिना कोई वार्निंग के या टाइम डिले के इसको लॉन्च किया जा सकता है, यानी कि कम समय के अंदर न्यूक्लियर मिसाइल को लॉन्च किया जा सकेगा। अगर हम सेपरेटली मिसाइल को और वॉरहेड को रखते हैं और मिसाइल में वॉरहेड मौजूद नहीं होता है तो उसको लॉन्च करने से पहले उसमें वॉरहेड को इंटीग्रेट करना पड़ेगा और इसमें काफ़ी वक्त लगेगा और इस वजह से इसको लॉन्च करने में काफ़ी समय लग जाएगा।
लेकिन अगर पहले से ही मिसाइल में वॉरहेड मौजूद होगा तो बिना समय गवाए ही इसको लॉन्च किया जा सकता है। और पहले से ही भारत के पास जो न्यूक्लियर मिसाइल मौजूद है ये कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम है, जिस वजह से इनको बहुत ही आसानी से डिप्लॉय किया जा सकता है, जो कि सेकेंड स्ट्राइक के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन अगर कभी भी मिसाइल मिसफायर हो जाता है, जो कि लगभग नामुमकिन है, तो ऐसे कंडीशन में न्यूक्लियर डिजास्टर होने की खतरा भी बना रहता है। अब भारत की न्यूक्लियर पॉलिसी के हिसाब से देखा जाए तो भारत कभी भी पहले न्यूक्लियर हमला नहीं करने वाला है, लेकिन अगर कोई भारत पर पहले न्यूक्लियर स्ट्राइक करने की कोशिश करता है तो उसके रिस्पॉन्स में तुरंत जवाब देने के लिए पहले से न्यूक्लियर टिप मिसाइल होना काफ़ी ज़रूरी भी है। और शायद इसी वजह से भारत की तरफ से अभी अपनी मिसाइल को एक्टिव न्यूक्लियर वॉरहेड से इक्विप करने की कोशिश किया जा रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।